सातवें चरण में पंजाब, यूपी, बिहार, एमपी के साथ साथ हिमाचल प्रदेश की सभी 4 सीटों पर भी वोटिंग होगी, जिसके लिए आज कांग्रेस अध्यक्ष Rahul Gandhi हिमाचल प्रदेश के सोलन पहुंचे, जहां उन्होंने नोटबंदी को लेकर एक ऐसा खुलासा किया जिसने सभी को हैरान कर दिया। इतना ही नहीं, Rahul Gandhi ने रडार वाले बयान को लेकर भी पीएम मोदी को अपने निशाने पर लिया। 8 नवंबर 2016 ये वो तारीख है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के एक फैसले ने पूरे देश को कतार में खड़ा कर दिया। आम जनता को अपना ही पैसा निकालने के लिए रात दिन जूझना पड़ा। यहां तक कि इस दौरान कई लोग काल के गाल में भी समा गए। उस नोटबंदी को लेकर दावे तो बड़े बड़े किए गए थे, मगर नतीजे उसके उलट ही आए। इसी को मुद्दा बनाकर कांग्रेस अध्यक्ष Rahul Gandhi ने आज एक बार फिर पीएम मोदी को अपने निशाने पर लिया।
नरेंद्र मोदी गलती से सीखना छोड़ो, वो तो पहचानते ही नहीं है कि गलती हुई। देखिए पूरा देश, और सुनते नहीं है, पूरा देश कह रहा है, पूरा देश कह रहा है कि नरेंद्र मोदी जी आपने नोटबंदी में भयंकर गलती की।
वहीं हिमाचल के सोलन में रैली को संबोधित करते हुए Rahul Gandhi ने नोटबंदी को लेकर एक ऐसा खुलासा भी किया जिसने सभी को हैरान कर दिया।
एसपीजी वाले मेरी भी सिक्योरिटी करते हैं, इन्होंने बताया मुझे कि आप जानते हो कि हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री ने नोटबंदी से पहले अपने पूरे कैबिनेट को ताले से बंद किया।
राहुल ने कहा कि पीएम मोदी ने अपने सभी तजुर्बेदार नेताओं की अनदेखी कर ये फैसला लिया, जिसका परिणाम आज तक पूरा देश भुगत रहा है। वहीं इस दौरान राहुल ने पीएम के रडार वाले बयान का भी मजाक उड़ाया।
देखिए हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री कितनी समझ है। एयरफोर्स के लोगों को कहा घबराओ मत, बादलों से हमें फायदा मिलेगा। रेडार हवाई जहाज को बादलों में नहीं देख पाएगा। और फिर कहते हैं कि मैंने ये वायुसेना के लोगों को समझाया। मतलब जिन लोगों को ज्ञान है, जिन लोगों को समझ है, उनकी बात नहीं सुनते प्रधानमंत्री, अपनी दुनिया में है।
इस रैली में राहुल ने जहां पीएम मोदी को घेरा तो वहीं लोगों से कई वादे भी किए। आपको बता दें कि पिछले लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने यहां चारों सीटों पर कब्जा किया था, जबकि 2009 के चुनाव में उसे 4 में से 3 सीटें ही मिली थी। ऐसे में इस बार नतीजे क्या होते हैं, ये 23 मई को सबके सामने होगा। DB Live की रिपोर्ट।